This is Giriraj Prasad एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। ये क्वेश्चन सैम्पल क्वेश्चन पेपर 2023-24 में आया हुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर है और इसी के बेस पे आपका मेन पेपर 2024 का आने वाला है। इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास ज़रूर शेयर कीजिए। चलो देखते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है हमारा, the feasible region corresponding to the linear constraints of a linear programming problem is given. ये feasible रीजन दे रखा है हमको, ठीक है। Which of the following is not a constraints to the given linear programming problem. इन चारों में से कौन सा जो कॉन्स्ट्रेंट्स है वो इस इसका इस प्रॉब्लम का कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं है, ठीक है। इन चारों में से कौन सा है जो इस प्रॉब्लम का कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं है, चलो देखते हैं। तो कैसे पता करेंगे भाई, सबसे पहले हम इसको उठाते हैं, ठीक है। अच्छा, तो इसमें क्या करेंगे हम, पता कैसे करते हैं भाई किसी भी कॉन्स्टेंट्स का सॉल्यूशन रीजन किस तरफ है, तो हम उसमें क्या रखते हैं, ओरिजिन। ओरिजिन का पॉइंट रख देते हैं। जैसे यहाँ हमने रखा ओरिजिन रखेंगे zero plus zero greater than equal to two, ये आया अपना zero greater than equal to two. ये ट्रू है या फॉल्स है? जीरो बड़ा थोड़ी होता है टू से, जीरो तो लेस देन होता है, तो ये क्या आ गया, फॉल्स। फॉल्स है तो इसका मतलब इसका जो सॉल्यूशन रीजन है उसमें ओरिजिन नहीं होगा, मतलब ओरिजिन की तरफ इसका सॉल्यूशन रीजन नहीं होगा। तो जैसे कि हम देख पा रहे हैं x plus y equal to two वाली लाइन है, इसका सॉल्यूशन रीजन ओरिजिन के दूसरी तरफ होगा, तो ये तो सही है भाई, इसी तरफ आ रहा है इसका मेन सॉल्यूशन रीजन। दूसरे वाले का देखते हैं, तो इसमें भी ओरिजिन रख देते हैं, two plus zero plus two into zero less than equal to ten, ये भी अपना आएगा zero less than equal to ten, तो इसमें क्या आएगा, ट्रू। इसमें क्या आया भाई, ट्रू। ट्रू आया तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि इसका सॉल्यूशन रीजन ओरिजिन की तरफ होगा। तो ये वाली लाइन कहाँ पे है, ये रही x plus y x plus two y equal to ten, तो ओरिजिन की तरफ होगा। तो अपना मेन रीजन जो ये दे रखा है हमको वो भी इधर ही आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तीसरी वाली में देखते हैं, इसमें भी ओरिजिन रखते हैं, तो zero minus zero greater than equal to one, यहाँ से आया zero greater than equal to one, ये तो फॉल्स हो गया, जीरो ग्रेटर देन थोड़ी होता है वन से, क्या हो गया ये फॉल्स। तो इसका मतलब इसका सॉल्यूशन रीजन ओरिजिन की तरफ नहीं होगा। तो x minus y equal to one, इसका सॉल्यूशन रीजन ओरिजिन की तरफ नहीं होगा। लेकिन हमारे क्वेश्चन में तो इधर आ रहा है, ओरिजिन की तरफ आ रहा है, देखो ओरिजिन इधर है तो इधर आ रहा है क्वेश्चन में, तो, तो इसका मतलब ये वाला है जो हमारा इस गिवन ये जो गिवन है Linear Programming Problem, इसका ये कॉन्स्टेंस नहीं है, क्योंकि होता तो सॉल्यूशन रीजन इधर होता अपना मेन वाला, ठीक है। तो बस इतना सा ये क्वेश्चन था, बस हमको चेक करना था कि कौन सा इन चारों में से कौन सा कॉन्स्टेंस इस गिवन Linear Programming Problem का जो ग्राफ दे रखा है उसका सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है भाई। चलो इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर कीजिए। Thank you very much, God bless you.